नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना की तीसरी लहर से बच्चों को ज़्यादा खतरा नहीं, W H O AIIMS. W H O AIIMS के सर्वेक्षण के अनुसार कोरोना वायरस की संभावित तीसरी लहर से बच्चों को ज़्यादा खतरा नहीं है। इस सर्वे में यह बताया गया है कि कोरोना वायरस के सीरो सर्वे में इस बात का खुलासा हुआ है कि बच्चों में सीरो पॉजिटिविटी रेट वयस्कों की अपेक्षा बहुत ज़्यादा है। एएनआई न्यूज एजेंसी के अनुसार यह सीरो सर्वे पाँच राज्यों में आयोजित की गई थी और इसमें सैंपल साइज दस हज़ार का था। बता दें, थर्ड वेव के खतरे के बीच एक अच्छी खबर यह भी है कि जल्द ही देश में बच्चों के लिए चार वैक्सीन उपलब्ध हो सकती है, जिसमें दो वैक्सीन भारत बायोटेक की है। मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटों के अंतराल में झारखंड में मानसून प्रबल रहा। लगभग सभी स्थानों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हुई। सिर्फ कुछ भागों को छोड़कर अधिकतर इलाकों में भारी बारिश दर्ज की गई है। वहीं दूसरी ओर मौसम में थोड़ा बदलाव हुआ है। बता दें, 20 जून तक होने वाली तेज बारिश के साथ 40 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से हवा नहीं चलेगी। अब इन दिनों में गर्जन के साथ सिर्फ मूसलाधार बारिश होगी। पारा शिक्षकों से किए वादे को पूरा करेंगे शिक्षा मंत्री। राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि वह पारा शिक्षकों से किए गए अपने वादे को पूरा करेंगे। जिस वादे के साथ सरकार में आए, अगर वह पूरा नहीं करेंगे तो अगली बार कौन वोट देगा। अगर अब तक मैं ठीक रहता तो जरूर कुछ ठोस निर्णय ले लिया होता। उल्लेखनीय है कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो चेन्नई में इलाज कराकर आठ महीने बाद रांची लौटे हैं। बता दें, उन्होंने गुरुवार को कहा कि जल्द ही पारा शिक्षकों की मांग को देखते हुए जल्द ही समीक्षा बैठक बुलाएंगे और अधिकारियों से पूछेंगे कि आखिर आठ महीने में पारा शिक्षकों के लिए क्या काम हुआ। लाइट हाउस निर्माण का स्थानीय लोगों ने किया विरोध, पुलिस ने लाठीचार्ज कर खदेड़ा। रांची के जगन्नाथ थाना क्षेत्र के पंचमुखी मंदिर के पीछे मित्र मंडल मैदान में लाइट हाउस निर्माण कार्य के दौरान स्थानीय लोगों ने जमकर हंगामा किया, जिसके बाद पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। दरअसल लाइट हाउस निर्माण के दौरान धुरवा क्षेत्र के आनी टोली, मौसीबाड़ी एवं झोंगी झोपड़ी में रहने वाले आसपास के लोग निर्माण स्थल पर पहुंचकर विरोध में नारेबाजी करने लगे। काफ़ी संख्या में महिला पुरुष निर्माण कार्य के मुख्य द्वार पर पहुंचकर नारेबाजी करने लगे और लाइट हाउस के निर्माण का विरोध करने लगे। केंद्र ने ऑक्सीजन सिलेंडर आयात करने की अनुमति दी। झारखंड सरकार को सऊदी अरब से 4000 ऑक्सीजन सिलेंडर मंगाने की अनुमति केंद्र सरकार ने दे दी है। बता दें, केंद्र सरकार की ओर से यह जानकारी गुरुवार को हाई कोर्ट को दी गई। केंद्र की ओर से बताया गया कि 27 मई को जो आदेश जारी किया गया था उसमें संशोधन कर झारखंड सरकार को भी ऑक्सीजन सिलेंडर लाने की अनुमति दे दी गई है। बता दें, झारखंड सरकार ने पिछले दिनों कोर्ट में याचिका दायर कर कहा था कि वह टाटा स्टील के सहयोग से सऊदी अरब से 4000 ऑक्सीजन सिलेंडर लाना चाहती है, लेकिन केंद्र सरकार इसकी अनुमति नहीं दे रही थी।
जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं का मार्किंग फार्मूला तय। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के रिजल्ट को लेकर झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने फार्मूला पर अपनी मुहर लगा दी है। बता दें, नौवीं और बारहवीं की ओएमआर सीट पर हुई परीक्षा पर 80 प्रतिशत अंक दिए जाएँगे, वहीं 20 प्रतिशत अंक प्रैक्टिकल से मिलेंगे। बता दें, जिन विषयों का प्रैक्टिकल नहीं है उनमें आंतरिक मूल्यांकन होगा और इतने अंक दिए जाएँगे। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल की पाँच सदस्यीय कमेटी ने गुरुवार को इसे अप्रूव कर दिया है। बता दें, मैट्रिक और इंटरमीडिएट के रिजल्ट के लिए जैक थ्योरी पेपर के 80 प्रतिशत अंक नौवीं और ग्यारहवीं के रिजल्ट के आधार निकालेगा। वहीं प्रैक्टिकल और आंतरिक मूल्यांकन के लिए 20 प्रतिशत अंक निर्धारण करने की जिम्मेदारी स्कूलों की होगी। बकाया भुगतान में सहयोग को लेकर रामेश्वर उरांव ने केंद्रीय मंत्री को लिखा पत्र। राज्य के खाद्य आपूर्ति तथा वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल को पत्र लिखकर भारतीय खाद्य निगम पर झारखंड सरकार के बकाया 180 करोड़ रुपए के अविलंब भुगतान में सहयोग की मांग की है। उन्होंने गुरुवार को केंद्रीय मंत्री को पत्र लिखकर बताया कि राज्य सरकार ने धान खरीद के एवज में किसानों को बोनस दिए जाने का निर्णय लिया गया था। राज्यपाल से मिले लातेहार के टाना भगत। अखिल भारतीय टाना भगत कमेटी के नेतृत्व में लातेहार के टाना भक्तों ने रांची में राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू को एक ज्ञापन सौंपकर टाना भक्तों के छोटा नागपुर में मालिकाना अधिकार दिलाने की मांग की। साथ ही सरकार के पास टाना भक्तों का बकाया सैंतीस खरब चौबीस अरब रुपए भी दिलाने की मांग की है। बच्चों को निमोनिया से बचाव का टीका मुफ्त। बच्चों को निमोनिया से बचाने के लिए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने गुरुवार को ढाई माह की बच्ची अनन्या को पीसीवी देकर टीकाकरण अभियान की शुरुआत की। सहाया दीदी रंजना चौधरी ने मां स्मृति की गोद में बच्चों को पहला टीका लगाया। इस अवसर पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि पाँच साल से कम आयु के बच्चों में निमोनिया मृत्यु का मुख्य कारण है। करीब पंद्रह प्रतिशत बच्चों की मृत्यु निमोनिया से हो जाती है। बता दें, यूनिसेफ की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड में प्रतिवर्ष चालीस हजार बच्चों की निमोनिया से मौत हो जाती है। इस टीकाकरण अभियान के बाद ऐसे मामलों में भारी कमी आएगी। झारखंड में 146 नए केस मिले हैं। झारखंड में तीन मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार पंचानवे है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या उन्नीस सौ छियालीस है। भारत में बासठ हज़ार तीन सौ पचहत्तर नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सात लाख तिरानवे हज़ार सात सौ आठ है। दूसरे राज्य के 18 प्लस के लोगों को भी लगेगा झारखंड में टीका। झारखंड में कार्यरत दूसरे राज्य के 18 से 45 आयु वर्ग के लोगों को भी अब कोरोना का टीका लग सकेगा। बता दें, सरकार ने इसकी अनुमति दे दी है। बता दें कि पूर्व में पड़ोसी राज्यों से सटे जिलों में दूसरे प्रदेश के लोगों द्वारा बड़े पैमाने पर टीका लिया जा रहा था। इसके कारण 18 से 44 आयु वर्ग के राज्यवासियों को टीका लेने में परेशानी होने लगी थी।
साथ ही राज्य में 18 से 45 आयु वर्ग के लिए सरकार खुद टीका खरीद रही थी। इसके बाद राज्य सरकार ने झारखंड में दूसरे प्रदेश के लोगों के टीकाकरण पर प्रतिबंध लगा दिया था। सिविल कोर्ट सोमवार से सुबह साढ़े दस से साढ़े चार बजे तक। सिविल कोर्ट सोमवार से मॉर्निंग की जगह डे का हो जाएगा। बता दें कोर्ट का काम सुबह साढ़े दस बजे से शाम साढ़े चार बजे तक चलेगा। दोपहर डेढ़ से दो बजे तक लंच टाइम होगा। इसके बाद दो बजे से लेकर शाम साढ़े चार बजे तक न्यायिक कार्य होंगे। बता दें कार्यालय सुबह दस से शाम पाँच बजे तक खुला रहेगा। राज्य सरकार किसानों की कर्ज माफी को लेकर कृत संकल्पित कृषि मंत्री। राज्य के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि राज्य सरकार किसानों की कर्ज माफी को लेकर कृत संकल्पित है। झारखंड कृषि ऋण माफी योजना हमारी सरकार की महत्वपूर्ण योजनाओं में से एक है। इस योजनाओं ने इन किसानों के चेहरे पर खुशियाँ बिखेर दी है जो कर्ज के तले दबे हुए थे। हमारी सरकार ने बजट में कर्ज माफी की घोषणा की थी और निरंतर हम इस योजना को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। छठी jpsc को रद्द करने की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन। छठी jpsc में गलत ढंग से चयनित अधिकारियों को न्यायालय ने 7 जून को अवैध घोषित कर दिया है, जिसके बाद उन अवैध अधिकारियों की बर्खास्त की मांग तेज हो गई है। पीड़ित अभ्यर्थियों ने गुरुवार को गांधी चौक सेक्टर चार में मूसलाधार वर्षा में धरना प्रदर्शन किया और छठी jpsc परीक्षा को पूरी तरह रद्द करने की मांग की। टोक्यो ओलंपिक के लिए झारखंड की दो बेटियों का चयन। झारखंड की दो बेटी निकी प्रधान और सलीमा टेटे का चयन भारतीय महिला हॉकी टीम में हुआ है। बता दें दोनों जापान की राजधानी टोक्यो में आयोजित Tokyo Olympic 2021 में भारतीय टीम की ओर से खेलेंगी। निकी प्रधान को दूसरी बार और सलीमा टेटे को पहली बार ओलंपिक में भारत की ओर से खेलने का मौका मिला है। बता दें टीम हॉकी में शामिल होने पर झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने दोनों को बधाई दी है। Tokyo Olympic के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम में झारखंड की दो बेटी खूंटी की निकी प्रधान और सिमडेगा की सलीमा टेटे फाइनल 16 में जगह बनाई है। झारखंड में ब्लैक फंगस का एक और मरीज, कुल 132। झारखंड में गुरुवार को ब्लैक फंगस का एक मरीज मिला है। राज्य में ब्लैक फंगस के मरीजों की संख्या 132 हो गई है। इनमें उनासी मरीजों में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि तिरपन मरीज संदिग्ध हैं। बता दें स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने गुरुवार को प्रेस वार्ता में बताया कि ब्लैक फंगस से राज्य में अब तक 25 लोगों की मौत हो चुकी है।
गुमला के चार गांवों में रात्रि पाठशाला। केओ कॉलेज गुमला में पढ़ने वाले छात्रों ने अनूठी पहल की है। बता दें, घाघरा प्रखंड के चार गांवों में गरीब बच्चों के लिए रात्रि पाठशाला शुरू की। बता दें, चाची गांव, गम्हरिया, लेसाटोली व बनियाडीह गांव में रात्रि पाठशाला संचालित है। छह सालों से रात्रि पाठशाला चल रहा है, जहां करीब 200 बच्चे पढ़ते हैं। बता दें, हर दिन दो घंटे की क्लास चलती है। केओ कॉलेज गुमला के नागपुरी विषय के छात्र विवेक साहू अपने दोस्तों से मिलकर रात्रि पाठशाला की शुरुआत की है। रूपा तिर्की की मौत मामले में राज्य सरकार से चार सप्ताह में मांगा जवाब। jharkhand High court के जस्टिस एस के द्विवेदी की पीठ में गुरुवार को साहिबगंज की पूर्व महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत मामले में सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने इस मामले में राज्य सरकार से जवाब मांगा है। वहीं रांची एसएसपी को रूपा तिर्की के स्वजनों को पूरी सुरक्षा प्रदान करने का निर्देश दिया है। इस मामले में अगली सुनवाई 26 जुलाई को होगी। बता दें, रूपा तिर्की के पिता दयानंद उरांव ने अपनी बेटी की मौत की सीबीआई जांच की मांग को लेकर हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की है। झारखंड के खूंटी व गिरिडीह में खुलेंगे मेडिकल कॉलेज। झारखंड में दो नए मेडिकल कॉलेज और खुलेंगे। बता दें, केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के तहत राज्य के दो जिले खूंटी तथा गिरिडीह में नए मेडिकल कॉलेज के निर्माण की स्वीकृति दे दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्य सरकार को इसकी जानकारी देते हुए दोनों मेडिकल कॉलेजों के लिए अलग अलग डीपीआर पंद्रह दिनों के भीतर उपलब्ध कराने को कहा है, ताकि उसके अनुसार राशि आवंटित की जा सके। ग्रामीण बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत, सरचार्ज माफ। झारखंड सरकार ने बिजली के ग्रामीण उपभोक्ताओं को बड़ी राहत देते हुए डिले पेमेंट सरचार्ज माफ कर दिया है। कैबिनेट में लिए गए इस निर्णय को बिजली वितरण बोर्ड के निदेशक बोर्ड की मंजूरी के बाद तीन माह के लिए बुधवार को प्रभावी कर दिया गया। यह स्कीम पंद्रह सितंबर तक लागू रहेगा। निगम के महाप्रबंधक ए एस दास ने सभी एरिया बोर्ड के महाप्रबंधकों समेत जिम्मेदार अधिकारियों को इस संबंध में निर्देश जारी करते हुए अधिकाधिक उपभोक्ताओं को लाभ देने का निर्देश दिया है। देवघर जिले में शत प्रतिशत वैक्सीनेशन और चल रहे कृषि योजनाओं की समीक्षा को लेकर उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री की अध्यक्षता में जिले के सभी प्रखंडों के एटीएम, बीटीएम एवं पंचायत स्तर और ग्राम स्तर पर कार्यरत कृषक मित्रों के साथ ऑनलाइन परिचर्चा सह बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान उपायुक्त ने प्रखंडवार तरीके से किए जा रहे विभिन्न के कार्यों के अलावा प्रखंडों व पंचायतों में कोविड वैक्सीनेशन की गति, कोरोना संक्रमण की स्थिति से अवगत हुए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान उपायुक्त ने सभी को संबोधित करते हुए कहा कि कृषि विभाग की चल रही योजनाओं के साथ अपने अपने क्षेत्रों में कोविड वैक्सीनेशन के प्रथम डोज, द्वितीय डोज, कोरोना संक्रमण व वैक्सीनेशन को लेकर जागरूकता के साथ कोविड नियमों का शत प्रतिशत अनुपालन, साफ सफाई, कोविड रोकथाम से जुड़े विषयों पर लोगों को जागरूक करें।
गढ़वा के मेराल में जल्द शुरू होगा विद्युत उत्पादन। बिजली उपलब्धता के लिहाज से पिछड़े क्षेत्र में शुमार गढ़वा में अब इसकी किल्लत बीते दिनों में नहीं होगी। बताते गढ़वा बिजली के लिए उत्तर प्रदेश पर भी निर्भर नहीं रहेगा। शहर से लेकर सुदूर इलाकों तक झारखंड बिजली वितरण निगम अपने बुत्ते आपूर्ति सुनिश्चित करेगा। बता दें गढ़वा के सुदूर भादोडीह के मेराल में संचरण ग्रिड का निर्माण पूरी हो चुका है। इस क्षेत्र में दो नदियों के कारण संचारण लाइन का कार्य काफी दुरूह था।